दिए गए रेफरल लिंक पर आपको क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन होगा। सबसे पहले आपको पेज के सबसे लास्ट ऑप्शन में जाना है, जहां पर आपसे ये आपकी मेल आईडी मांगेगा। आपको यहां पर अपनी मेल आईडी पुट कर देना है। जैसे मैं यहां पर अपनी मेल आईडी पुट कर रहा हूं, M L M club eighteen at Gmail dot com. दोस्तों यहाँ पर आप अपनी मेल आईडी पुट करने के बाद यहाँ पर आपसे एक बटन में ऑप्शन पूछ रहा है, use my T C T Zen twenty to exchange to T C T BEP twenty. मतलब आपके पास जो टुपान जेन ट्वेंटी का पड़ा है उसको एक्सचेंज अगर आप करना चाहते हैं बेप ट्वेंटी में, तो उसके लिए ये बटन को आप चूज कीजिए। ये बटन को मैंने चूज किया। यहाँ पर मान लीजिए मेरे पास टुपान की ओनली 2000 की क्वांटिटी पड़ी हुई है। आप कितने भी डाल सकते हैं, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, ये एक एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर वो क्वांटिटी आपने पुट कर दी। उसके बाद यहाँ पर ये जो एड्रेस दिया हुआ है दोस्तों, ये जिसको मैंने सेलेक्ट किया है, इस एड्रेस पर आपको आपके पास जहां पर भी टुपान TCT ZEN20 का पड़ा है उसको इस एड्रेस पे आपको भेजना है। जैसे यहाँ पर मैंने इस एड्रेस को कॉपी किया, मेरा टुपान पड़ा है मेरे नोमो वॉलेट में, मैं नोमो वॉलेट में गया, मैंने अपना नोमो खोला। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये मैंने 2000 की क्वांटिटी सेंड की हुई है इस एड्रेस पे। तो इसका ये जो हैश जनरेट हुआ है दोस्तों, ये हैश को मैंने कॉपी किया, 2000 की क्वांटिटी जो मैंने जिस एड्रेस पे भेजी थी उस एड्रेस का मैंने हैश कॉपी किया और अगेन उसी पेज में आया और ये ट्रांजैक्शन हैश को मैंने यहाँ पुट कर दिया। दोस्तों आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब आपको सबसे पहले टॉप ऑप्शन पे जाना है, सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे, जहां पर सबसे पहले हमारा रेफरल कोड दिया हुआ है, वहां आपको कुछ नहीं करना है। सेकंड ऑप्शन आपको दिया हुआ है सेलेक्ट क्रिप्टो फॉर ट्रांजैक्शन। यहां पर आपको वो ऑप्शन चूज करना है जिसमें कंपनी बोलती है कि आपको आपके पास जो टुपान है उसके 30% आपको क्रिप्टो से पे करना है। तो आप Ethereum, Binance, Bitcoin, Litecoin, Litecoin BEP twenty या यूएसडीटी, यूएसडीटी में भी ई आर सी ट्वेंटी और बेप ट्वेंटी, इसमें से किसी से भी आप पे कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सेकंड ऑप्शन चूज करूंगा यूएसडीटी का बेप ट्वेंटी, क्योंकि ये इजी है, फास्ट है और कम फीस लगती है। तो मैंने यूएसडीटी का बेप ट्वेंटी एड्रेस सेलेक्ट किया। देन अब मैं यहाँ पर जाता हूँ वॉलेट। अब यहाँ पर आपको किसका वॉलेट डालना है, यहाँ पर आपको अपने टुपान जेन ट्वेंटी का रिसीविंग एड्रेस डालना है। जैसे मैं यहाँ पर नोमो वॉलेट में गया दोस्तों, मैंने बैक किया, बैक किया, यहाँ पर आप देख रहे हैं टुपान कम्युनिटी टोकन दिया हुआ है, उसका मैं रिसीविंग, रिसीव बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मुझे रिसीविंग एड्रेस मिल जाएगा। मेरे को पूरा एड्रेस कॉपी नहीं करना है, ओनली लास्ट स्लैश से ये मैंने कॉपी किया और इस एड्रेस को मैंने इस वॉलेट एड्रेस में पुट कर दिया। अगेन अब यहाँ पर पूछ रहा है amount of TC token I want. यहाँ पर नीचे 2000 की क्वांटिटी हमने डाली थी, यहाँ पर आपको देखिए कितनी क्वांटिटी वो लेता है। यहाँ पर अगर मान लीजिए मैंने 1500 डाला तो यहाँ पर ये बोल रहा है रेड कलर से 1890, One eight nine zero, one eight nine zero टुपान आपको बाय करना है। वन एट नाइन ज़ीरो टुपान आपको बाय करना है यहाँ पर। मतलब यहाँ पर देखिए अमाउंट भी लिख के आ गया थर्टी डॉलर। मतलब यहाँ पर आपको क्या करना है, यूएसडीटी बेप ट्वेंटी का ये एड्रेस यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। ये देखिए जो एड्रेस मैं सेलेक्ट किया है, इस एड्रेस पे आपको किसी भी एक्सचेंज से जहाँ पर भी आपका अकाउंट है उससे यूएसडीटी ट्रांसफ़र करना है। इस एड्रेस पे कितना भेजना है, थर्टी डॉलर, वो भी बेप ट्वेंटी नेटवर्क पे। लास्ट में यहाँ पर पूछ रहा है TCT BEP20 का वॉलेट एड्रेस। आपको ये जो 2000 की क्वांटिटी है, 2000 जो ZEN20 का आपके पास टुपान है, वो क्वांटिटी आप किस एड्रेस पे रिसीव करेंगे बेप ट्वेंटी के रूप में, तो वो एड्रेस भी हम ट्रस्ट वॉलेट में जाएंगे। ट्रस्ट वॉलेट में मैंने पहले से बना के रखा हुआ है और आप लोगों भी, आप लोगों ने भी हो सकता है बना के रखा हो। यहाँ पर देखिए आप T C T B N B smart chain दिया हुआ है, इसका मैं रिसीव पे क्लिक करूंगा। नीचे यहाँ पर मुझे कॉपी बटन मिला, मैंने इस एड्रेस को कॉपी किया, जहाँ पर मुझे बेप ट्वेंटी में कन्वर्ट होके जो टुपान है वो यहाँ पर मिलेगा, उसका एड्रेस मैंने यहाँ पर पुट कर दिया। अब यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली बात है, यहाँ पर ये जो 1890 की क्वांटिटी आ रही है, इसका मतलब ये है कि इसका 85, 1890 जो टुपान है उसकी क्वांटिटी 85% एक साल या दो साल के लिए आप स्टेकिंग पे डाल सकते हैं। एक साल में आपको 5% बोनस के साथ मिलेगा, दो साल में आपको 15% बोनस के साथ मिलेगा। आप कर सकते हैं। यहाँ पर लगभग सारी चीज़ें हमने फुलफिल कर चुकी है। अब आपको यहाँ पर ये फॉर्म को सबमिट करना है। अगेन एक बार ये दो एड्रेस आप नोट कर लीजिएगा कि किस एड्रेस पे आपको यूएसडीटी भेजना है और किस एड्रेस पे आपको ये जो 2000 टुपान आपके पास पड़े हैं टी सी ZEN20 के, वो आपको भेजना है। ये एड्रेस आप नोट डाउन करके रख लीजिए। और ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको यहाँ पर कंफर्म बटन दबाना है। जब आप कंफर्म करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। आपको मे बी मेल भी आ जाता है। देखो यहाँ पर मुझे ऑलरेडी मेल भी आ गया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मेल में मुझे आ गया है हेलो TCT कस्टमर कि आपने जो 2000 की क्वांटिटी है, आपने जो 1800 समथिंग जो सैंतालीस टुपान आपने किया था, उसमें से 1600 जो 6 टुपान है वो आपके स्टेकिंग पूल में चले गया है, 283 आपको रिसीव हो जाएगा। और जो 2000 की क्वांटिटी है वो आपको ऑलरेडी आपके वॉलेट में मिल जाएगी।